हेलो फ्रेंड्स, देखिए हम लोगों ने भाग एक का हिस्सा पिछले वीडियो तक कंप्लीट कर लिया था पूरा, यानी अनुच्छेद एक से चार तक। भाग दो का जो हिस्सा है अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे। हम लोग ठीक है, नागरिकता वाला जो हिस्सा है भाग दो का हिस्सा, वो हम लोग आज के वीडियो में देखेंगे। तो आई होप आप सबको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इसके अलावा हम लोग आज के वीडियो में ये भी देखेंगे कि कैसे कैसे आपको नागरिकता मिल सकती है, ठीक है। आप नागरिकता से संबंधित जो भी डाउट है आज के वीडियो के बाद आपको वो डाउट नहीं रहेगा, वो क्लियर हो जाएगा पूरी तरीके से, अच्छे से सिंपल लैंग्वेज में अपन इसको समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो भाग दो, ठीक है, सिटीजनशिप, नागरिकता, सिटीजनशिप, ये भाग दो का हिस्सा है, ठीक है। तो पहले ये समझिए आप कि नागरिकता किसको बोलते हैं। नागरिकता मतलब भारत के नागरिक कौन है, नागरिकता क्या होती है, है ना। तो देखिए, नागरिक वो होते हैं सभी प्रकार के राजनीतिक और नागरिक अधिकार मिले हों उस देश में। जैसे कि राजनीतिक अधिकार के मतलब मूल अधिकार हैं, वो पूरी तरीके के मूल अधिकार उनको मिलेंगे, मूल्य मिले हुए होंगे। और नागरिक अधिकार इसका मतलब ये है कि उन उन लोगों को उस देश में, है ना, चुनाव लड़ने का अधिकार होगा और संवैधानिक पदों पर जाने का अधिकार होता है उन लोगों को। जैसे कि भारत का जो नागरिक है, है ना, आपको भारत की नागरिकता आधार कार्ड मिला हुआ है तो आप कोई भी पद पर चुनाव लड़ सकते हैं, ठीक है। और चुनाव लड़ने के साथ साथ संवैधानिक पद पर आसीन हो सकते हैं, जैसे कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, है ना, महान्यायवादी, अटॉर्नी, क्या बोलते हैं, महाधिवक्ता, और उसके बाद जो भी जितना भी संवैधानिक पद होता है, राज्यपाल है, तो उस पे बैठने वाला कोई भी व्यक्ति, मैंने बताया था उसकी योग्यता में भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है। तो नागरिकता है तभी आप चुनाव लड़ सकते हैं और संवैधानिक पद पर बैठ सकते हैं। नागरिक नहीं है तो ये सब अधिकार आपको नहीं मिलेंगे। इसके अतिरिक्त मूल अधिकार में भी भारत के नागरिकों कुछ स्पेशल प्रकार के मूल अधिकार हैं जो केवल भारत के नागरिकों को ही मिले हुए हैं। जैसे कि अनुच्छेद पंद्रह है, धर्म जाति मूल वंश के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो वो धर्म जाति लिंग, है ना, और जाति के आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, पंद्रह है। अनुच्छेद उन्नीस है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, अनुच्छेद बीस है, अनुच्छेद उनतीस तीस है शिक्षा और संस्कृति का अधिकार है। ये सब केवल मैं अलग से एक बार बता दूंगा कि कौन-कौन से अधिकार हैं जो केवल भारत के नागरिकों को मिले हुए हैं और उसको छोड़ के बाकी सब अधिकार विदेशों को, विदेशी नागरिकों को भी मिले हुए हैं, ठीक है। तो नागरिकता में आप लिखिएगा, नागरिक वे होते हैं जिन्हें जो उस राज्य के पूर्ण रूप से सदस्य होते हैं, उनको राजनीतिक पूर्ण रूप से उस राज्य के, राज्य का मतलब देश, तो उस राज्य के पूर्ण रूप से, है ना, उस राज्य के पूर्ण रूप से उस राज्य का राजनीतिक और नागरिक अधिकार उनको प्राप्त होते हैं। अब आप उदाहरण में लिख सकते हैं जैसे कि चुनाव लड़ने का अधिकार है और संवैधानिक पद पर आसीन होने का अधिकार है, ये सब आप लोग एग्जाम्पल लिखते हो। तो वही व्यक्ति जो होता है वो नागरिक होता है। इसके अलावा उसे अपने देश के प्रति निष्ठा और समर्पण की भावना भी उसके भीतर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये होता है नागरिकता।
अब नागरिकता अब कैसे लिया जाता है, पाँच से लेकर ग्यारह तक बताया गया कि कैसे कैसे नागरिकता का अर्जन किया जाता है। तो अपन देखते हैं भाग दो। देखिए सबसे पहले भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता बताया गया है, नागरिकता के बारे में डिस्कस किया गया है। नागरिकता का सिद्धांत सबसे पहले अरस्तु ने दिया था, इसको भी याद रखिएगा, कभी पूछ दिया तो। नागरिकता का सिद्धांत किसने दिया था? अरस्तु ने दिया था। तो अपन अनुच्छेद पाँच देखते हैं सबसे पहले। तो संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, अनुच्छेद पाँच क्या कहता है? संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। 26 जनवरी सन 1950 को संविधान लागू हुआ था। तो भाई 26 जनवरी 1950 के डेट में, अब यहाँ तो भारत में ऐसे तो नहीं है कि केवल भारत के लोग ही रहते थे उस समय, उस समय विदेशी लोग भी यहाँ रहते थे, जैसे एनी बेसेंट थी वो भी बाहर की थी लेकिन यहाँ रहती थी, और भी बहुत स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे जो कुछ लोग बाहर से आए थे, है ना। तो उस समय किनको नागरिकता मिलेगा? उनको निकाल थोड़ी ना देंगे, उनका तो कॉन्ट्रीब्यूशन है भारत के भारत के उस समय के स्वतंत्रता संग्राम में उनका कंट्रीब्यूशन है, तो उनको निकाल थोड़ी ना देंगे। तो किन लोगों को 26 जनवरी 1950 संविधान के प्रारंभ में, मतलब संविधान के लागू होने के समय उनको किस प्रकार से नागरिकता दी गई, उसी को पांच अनुच्छेद पांच में बताया गया है। क्लियर हो गया। अब तीन प्रकार से उसमें अनुच्छेद पांच में तीन तरीके के क्लॉजेस जोड़े गए, तीन तरीके के कंडीशंस जोड़ी गई। इन तीनों में से अगर कोई भी व्यक्ति है वो इन तीनों में से कोई भी कंडीशन को, कोई भी एक कंडीशन को फुलफिल करता है, ठीक है, तो उसको उस समय नागरिकता प्रदान कर दी जाएगी। ये अनुच्छेद पाँच में बोला गया, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूँ, तीनों में से कोई भी एक कंडीशन को, तीनों को फुलफिल करना जरूरी नहीं है, तीनों के एक भी कंडीशन को फुलफिल करता है तो वो भारत का नागरिक उस समय छब्बीस जनवरी 1950 के डेट में हो जाएगा। पहला कंडीशन क्या था, उसका जन्म भारत में हुआ हो। अब देखिए, जैसे कि जन्म अगर भारत में हुआ है तो वो तो सिंपल सा बात है, अगर जन्म भारत में हुआ तो वो तो भारत का नागरिक होगा ही। तो उस समय क्या होगा, 26 जनवरी 1950 के बाद भारत का नागरिकता उसको मिल जाएगी। तो जन्म भारत में हुआ हो तब। सेकंड नंबर बोला माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो। तो अगर जन्म भारत में नहीं हुआ तो यहाँ के भी लो, लोग थे ना, कुछ लोग जो बाहर गए थे, जैसे कि सैन फ्रांसिस्को में लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना की थी, तो और यहाँ रास बिहारी बोस जर्मनी में आंदोलन चला रहे थे, है ना, और भी बहुत लोग थे, मैडम भीखाजी कामा थी ब्रिटेन में आंदोलन चला रही थी। तो इस तरीके के लोग आ, क्या बोलते हैं जो थे, जो भारत के थे लेकिन बाहर में जाके भारत को आज़ाद कराने के लिए अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे थे, वो लोगों को कैसे नागरिकता दिया जाएगा? वो लोग बाहर भले गए हैं लेकिन किसके लिए गए हैं? हमारे देश के लिए तो गए हैं ना, तो उनको कैसे नागरिकता दिया जाएगा? तो कंडीशन दो रखा गया, उनके माता पिता का जन्म अगर भारत में हुआ हो तब भी उनको नागरिकता मिल जाएगी। अब वो जन्म भारत में हुआ वो जरूरी नहीं है, उनके माता पिता भी अगर भारत में, माता या पिता, माता पिता अगर जन्म भारत में हुआ है तो उनको कहीं भी रह रहे हो उनको नागरिकता भारत की दे दी जाएगी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास के डेट में। तीसरा कंडीशन, संविधान लागू होने से पाँच वर्ष पहले, ये भी लगभग उसी प्रकार के लोगों के लिए था जो बाहर में रह रहे हैं। संविधान लागू होने के पाँच वर्ष या यहाँ पर कॉमा है, ठीक है, पाँच वर्ष या उससे पहले, मतलब 1942 संविधान लागू हुआ कब, नहीं 1950 संविधान लागू हुआ कब, 1950, तो 45 लगभग समझ लीजिए आप। तो संविधान लागू होने के पाँच वर्ष या उससे पहले से भी जो लोग भारत में रह रहे हैं उनको डायरेक्ट भारत की नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। मतलब संविधान लागू हुआ 50 में, तो 45 से या 45 से पहले से भी जो लोग भारत में रह रहे हैं उनको भी नागरिकता डायरेक्ट 26 जनवरी 1950 के डेट में दे दी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगा उनको। तो तीन में से कोई भी एक कंडीशन फुलफिल करता है तो वो व्यक्ति भारत का नागरिक होगा, उसे भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। अनुच्छेद पाँच में ये बोला गया, तीन कंडीशन जोड़ेंगे, कोई भी एक चीज फुलफिल करना है, ठीक है। तो अब उन लोग को सबको नागरिकता मिल जाएगा। अनुच्छेद छह देखते हैं, देखिए पाकिस्तान से भारत आए लोगों को नागरिकता। अब देखिए अनुच्छेद छह और सात, छह और सात में उस तरीके, उस समय के जो कंडीशन था उसके लिए अनुच्छेद छह और सात को बनाया गया था। अभी अनुच्छेद छह और सात का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उस समय क्या हुआ था, भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग देश बने थे। अब उस समय कुछ ऐसे लोगों, अब देखिए धर्म के आधार पर विभाजन हुआ था, मुस्लिम बाहुल्य जो इलाका था उसको पाकिस्तान बना दिया गया था, ठीक है। उस समय का जो उस साइड वाला हिस्सा था उसमें मुस्लिम मेजॉरिटी थी, ठीक है, तो उसको आ, क्या किया गया था, पाकिस्तान बना दिया गया था। तो अब उस समय जो हिंदू थे उस समय के उधर के, वो लोग इधर आ रहे थे और इधर के जो मुस्लिम थे वो उधर जा रहे थे, तो इस तरीके से माइग्रेशन हो रहा था। तो भाई जो पाकिस्तान से भारत आएँगे उनको किस प्रकार से आप नागरिकता दोगे, तो उसको अनुच्छेद छह में बताया गया पाकिस्तान से भारत आए लोगों को नागरिकता। देखिए उसमें दो क्लॉज जोड़ा गया, परमिट सिस्टम लागू कर दिया गया। 19 जुलाई 1948 को परमिट सिस्टम लागू किया गया, ये डेट को याद रखिएगा, 19 जुलाई 1948 को परमिट सिस्टम लागू किया गया। अब 1947 को भारत देश आज़ाद हो चुका था, तो भाई उन्नीस, ये परमिट सिस्टम 1948 में लागू किया गया था। अब 1947 से 48 के बीच जो आए भारत, पाकिस्तान से भारत, उनको तो डायरेक्ट नागरिकता दे दिया गया, कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन परमिट सिस्टम 19 जुलाई 1948 को लागू कर दिया गया। अब वो लोग जो आ रहे थे वहाँ पर एक अधिकारी बैठा रहता था बॉर्डर पे, वो आता था, उनको नोट करता था, उनका नाम रजिस्टर में, परमिशन देता था, मतलब एक सर्टिफिकेट बनाता था। तो वो, वो वहाँ पे रजिस्टर करवा के ही आप भारत में प्रवेश कर सकते थे। अब उसमें भी कंडीशन जोड़ दिया गया, 19 जुलाई 1948 के बाद जो आए हैं उनका नाम, उनको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा बॉर्डर पे, और उसके बाद रजिस्ट्रेशन कराने के बाद तुरंत उनको नागरिकता नहीं मिलेगी, उसके बाद छः माह के बाद उनको नागरिकता मिलेगी। भाई देखेंगे कि ये लोग निष्ठा प्रकट कर रहे हैं कि नहीं भारत के प्रति, आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त थोड़ी ना है, तो तुरंत नागरिकता नहीं देंगे। कहा गया कि भाई आपको छः माह तक रुकना पड़ेगा परमिट सिस्टम लागू होने के बाद। इसके पहले तक सैंतालीस से अड़तालीस के बीच जब परमिट सिस्टम लागू नहीं हुआ था तब जो लोग आए थे उनको डायरेक्ट मिल गया था, लेकिन परमिट सिस्टम जब लागू हो गया तो उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद छः माह के बाद परमिट सिस्टम लागू होने के बाद जो भी पाकिस्तान से भारत आया छः माह के बाद उनको नागरिकता दी गई, ठीक है। तो ये अनुच्छेद छह कहता है पाकिस्तान से भारत आए लोगों को कैसे नागरिकता दी जाएगी, अनुच्छेद छह में बताया गया है। अनुच्छेद सात, भारत से पाकिस्तान जाने वालों को नागरिकता। अब भारत से भी ना तो पाकिस्तान गए थे, तो पाकिस्तान जाने वालों को कैसे नागरिकता मिलेगी? भारत, इसमें क्या बताया गया, देखिए भारत से बहुत से लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में लगभग मार्च से ही लोगों को समझ में आने लग गया था कि क्लाइमेट, ठीक है, तो उस समय ऐसी सिचुएशन बनने लग गई थी।
कि भारत को आज़ाद कर दिया जाएगा। तो उनको पता चल गया था कि भारत देश तो आज़ाद होने वाला है, टुकड़े भी होने वाले हैं, पाकिस्तान भी बनने वाला है, भारत भी बनने वाला है। तो जिन लोगों को लगा कि पाकिस्तान में जाके रहना ज़्यादा अच्छा होगा, वो लोग चले गए थे पहले से, है ना। अब वो लोग को वहाँ समझ में आया कि ये कंडीशन ठीक नहीं है, मार काट हो रहा है वहाँ, वहाँ, वहाँ जो इतनी आज़ादी नहीं है जितना भारत में है, भारत का कंडीशन ज़्यादा अच्छा था, पाकिस्तान का कंडीशन तो वैसे भी ख़राब है। ऐसा वो लोगों को जैसे कि सुबह का भूले अगर शाम को वापस आ जाते हैं तो उसे भूला नहीं कहते, है ना। तो मतलब कि वो लोग को गलती का एहसास हो गया कि हम लोग यहाँ के गलती किए वही अच्छा था। तो वो लोग भी जब आएंगे तो भारत तो वसुधैव कुटुंबकम का देश है भाई, यहाँ पर सबका स्वागत किया जाता है, तो वो लोगों को कैसे नागरिकता दिया जाएगा, वो अनुच्छेद सात में बताया गया। भारत से पाकिस्तान जिनको गलती का एहसास हो गया, वो कैसे पाकिस्तान से जब भारत आएंगे, जो लोग चले गए हैं गलती से, उन लोगों को कैसे नागरिकता दिया जाएगा, तो वो अनुच्छेद सात के तहत बताया गया पाकिस्तान से, भारत से पाकिस्तान जाने वालों को, अब वो वापिस आ गए तब तो कैसे नागरिकता दिया जाएगा, पाकि-, भारत से पाकिस्तान जाने वालों को नागरिकता जब वो वापस आएंगे। तो अब उनको बोला गया एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद गया हो, मैं बताया पहले से ही पता चल गया था, तो एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद गया हो किंतु वापस आ जाए तो उसको भी फिर कैसे नागरिकता दिया जाएगा, तुरंत नहीं दिया जाएगा, रजिस्ट्रेशन किया जाएगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद छः माह के बाद उनको नागरिकता दी जाएगी, तुरंत नहीं दी जाएगी, ठीक है। अब उन लोगों को भी चेक किया जाएगा कि दिक्कत थोड़ी ना पैदा कर रहे हैं यहाँ भारत में करके, तो उस तरीके से वहाँ ट्रेनिंग वेनिंग लेके यहाँ आके आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त थोड़ी हो गए, ये सब चीज़ देखा जाएगा। छः माह के रजिस्ट्रेशन के बाद उनको नागरिकता दे दी जाएगी, अनुच्छेद सात में ये बोला गया, ठीक है। तो ये समझ में आया आप लोगों को। अब देखते हैं आगे अनुच्छेद आठ। अनुच्छेद आठ में बोला गया कि विदेश में रहने वाले ऐसे भारतीय जिनका जन्म भारत में हुआ हो, है ना। जैसे कि देखिए भारत, बहुत सारे ऐसे नागरिक हैं जो, अब देखिए कि अमेरिका के जो डॉक्टर्स हैं उसमें 67% डॉक्टर्स, 18 डॉक्टर्स की लगभग उनकी टीम है, 13 डॉक्टर्स भारत के हैं उनके, जो राष्ट्रपति की जो टीम है अभी उनके 13 डॉक्टर्स भारत के हैं। तो बहुत से लोग ऐसे हैं जो आप ऐसे भी देखेंगे नासा वगैरह में जो काम कर रहे हैं वो लोग भी बहुत सारे लोग भारतीय हैं, यहाँ से वो पलायन करके गए हैं वहाँ, मतलब कि जॉब के अच्छे अपॉर्चुनिटी उनको मिला तो वहाँ से चले गए। तो उन लोगों को कैसे नागरिकता, नागरिकता छोड़ थोड़ी देंगे, तो वो लोग को भी नागरिकता देना पड़ेगा। तो ऐसे लोग यहाँ बोला गया विदेश में, अब है ना, तो विदेश जो गए हैं, जो जॉब करने के लिए विदेश गए हैं, वो लोग भारत की नागरिकता वो लोग के पास रहेगी, तो कैसे नागरिकता मिलेगी, तो वो लोग को बोला गया, वो लोग के लिए प्रावधान किया गया अनुच्छेद आठ में, विदेश में रहने वाले ऐसे भारतीय जिनका जन्म भारत में हुआ था लेकिन पैसा कमाने के लिए और जॉब करने के लिए बाहर गए हैं। अब देखिए विदेश में उसके लिए बनाया गया, विदेश में पैदा हुआ बच्चा है, अब उनके बच्चे होंगे, है ना, जो भारत में अब जो वहां रह रहे हैं अमेरिका में जैसे कि या कोई भी देश में रह रहे हैं, तो उनके जब बच्चा होगा तो उनको कैसे नागरिकता मिली, उनका जन्म भारत में हुआ है, जो विदेश कमाने गए हैं उनको तो भारत के नागरिक हैं ही, लेकिन उनके बच्चों को कैसे नागरिकता दी जाएगी, तो जिनके माता पिता भारतीय हैं, तो ये क्लॉज जोड़ा गया अनुच्छेद आठ के तहत कि अगर उनके माता पिता के पास भारतीय नागरिकता है तो स्वतः ही अपने आप उनको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। तो ऐसे लोग जो जॉब करने के लिए बाहर गए उनका बच्चा अगर कहीं होता है वहाँ, उन, ठीक है, तो उनको नागरिकता कैसे दी जाएगी, तो अगर माता पिता भारतीय हैं तो उनको स्वतः ही नागरिकता मिल जाएगी। ये अनुच्छेद आठ में बोला गया, विदेश में रहने वाले लोगों को नागरिकता। ठीक है, अनुच्छेद नौ, नागरिकता की समाप्ति। अब देखिए किस किस कंडीशन में नागरिकता आपकी समाप्त हो जाएगी, वो अनुच्छेद नौ में बताया गया है। तो स्वेच्छा से स्वेच्छा से विदेशी नागरिकता ग्रहण करने पर आपके भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी। अनुच्छेद नौ में एक कंडीशन जोड़ा गया कि कब आपकी नागरिकता समाप्त होगी। तो अगर आप लोगों ने विदेशी नागरिकता ग्रहण कर ली है, ठीक है, बाहर चले गए हैं और विदेश की नागरिकता ग्रहण कर ली है, स्वेच्छा से विदेशी नागरिकता आप ग्रहण कर लेंगे तो भारत की नागरिकता आपकी स्वतः समाप्त हो जाएगी, समाप्त होगी। इसके अलावा आप लोग इसमें अनुच्छेद नौ में ये भी बताया बोला गया कि अगर आप संविधान का उल्लंघन करते हैं, राष्ट्र विरोधी कोई भाषण देते हैं, ऐसी कोई गतिविधियों में आप लिप्त पाए जाते हैं, ऐसी कोई गतिविधियां करते हैं जो राष्ट्र विरोधी हो, देश विरोधी हो, तब भी आपकी नागरिकता को आप जो सर, जो गृह मंत्रालय है वो समाप्त कर सकती है। ठीक है, ये अनुच्छेद नौ के तहत ये भी आता है कि आप राष्ट्र विरोधी कोई काम कर रहे हैं, ठीक है, देश विरोधी काम कर रहे हैं, तो आपकी नागरिकता को गृह मंत्रालय जो है वो समाप्त कर देगा, संसद समाप्त कर देगा। अनुच्छेद नौ के तहत नागरिकता का समाप्त कैसे होगा ये बताया गया। इसके अलावा तीन तरीका और है जिसके तहत नागरिकता समाप्त होती है। पांच तरीका ऐसा है जिसके तहत आपको भारत की नागरिकता मिलती है, वो सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में देखिए आप पहले कि भारत आर्टिकल देख रहे हैं अपन, तो नौ में नागरिकता की समाप्ति कैसे हुई, दो तीन एक दो ठो चीज बताया गया इसमें। अनुच्छेद दस, नागरिकता का यथास्थिति बना रहना, किस कंडीशन में नागरिकता समाप्त नहीं होगी? तो भाई नागरिकता अनुच्छेद नौ में जो बोला गया है उसका अगर कहीं पालन उल्लंघन नहीं करते हैं आप, है ना, विदेशी नागरिकता ग्रहण नहीं करते हैं, राष्ट्र विरोधी भारत भाषा कुछ गतिविधियों में लिप्त नहीं पाए जाते, तो नागरिकता आपकी बनी रहेगी, है ना। तो नागरिकता किस स्थिति में समाप्त नहीं की जाएगी ये बताया गया है अनुच्छेद दस में, नागरिकता का यथास्थिति बने रहना। तो नौ की बातों का उल्लंघन नहीं करते हैं तो नागरिकता बनी रहेगी आपकी, तो नागरिकता दस में वही बताया गया। <clears throat> ठीक है, अनुच्छेद ग्यारह में बोला गया नागरिकता का कानून, ठीक है, नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल संसद के पास होगा। पूरा लिखना आप लोग, नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का एकमात्र अधिकार संसद के पास होगा। और संसद में भी कौन से मंत्रालय के पास होगा ये पूछता है, गृह मंत्रालय के पास होगा। ठीक है, अभी एनआरसी, सीए ये जितना भी चल रहा है सब वो गृह मंत्रालय कर रहा है, उसको अमित शाह देख रहे हैं। तो उसी लिए है क्योंकि नागरिकता से संबंधित किसी भी कानून बनाने की एकमात्र शक्ति संसद के पास होती है, नंबर एक। और संसद में भी अगर और डीप में पूछ दिया तो किस कौन से मंत्रालय के पास होती है, तो बोलेगा गृह मंत्रालय। तो आप ये चीज़ गृह मंत्रालय आप देखेंगे। ठीक है, तो आप लोगों को ये पूरा समझ में आया। अनुच्छेद पाँच देखिए बहुत आसान है। अनुच्छेद पाँच में संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, अनुच्छेद छः में पाकिस्तान से भारत आए लोगों को नागरिकता, अनुच्छेद सात के तहत भारत से पाकिस्तान गए लोगों को नागरिकता, अनुच्छेद आठ के तहत जो विदेशों में काम कर रहे हैं, जो भारत के नागरिक हैं विदेशों में काम कर रहे हैं वो लोग को नागरिकता, जिनके उनको उनके बच्चे जब जब पैदा होंगे तो कैसे नागरिकता मिलेगी, तो माता पिता भारत में है तो नागरिकता, तो विदेशों में काम कर रहे हैं उन लोग को नागरिकता। नौ में नागरिकता समाप्त कैसे होगी, देश विरोधी गतिविधि में लिप्त पाए जाओगे तब, या फिर कैसे स्वेच्छा से भारतीय नागरिकता ग्रहण कर लेते हो तब। और अनुच्छेद दस में बोला गया है यथास्थिति बने रहना, नौ के बातों का उल्लंघन नहीं करते हो तो नागरिकता बने रहेगी। अनुच्छेद ग्यारह में क्या बोला गया है, एकमात्र नागरिकता से संबंधित कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद के पास है। देखिए भारत में जब संविधान लागू हुआ था तो उस समय ये नागरिकता के संबंध में कानून, कोई कानून नहीं बनाया गया था। 1955 में नागरिकता से संबंधित कानून आया था, 1955 में, 1955 में नागरिकता से संबंधित कानून आया और इसमें समय समय पर बीच बीच में बदलाव होते गए। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिटेल में देखेंगे आगे, आगे से आने वाले वीडियो में। तो I hope आप सबको ये समझ में आया होगा, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो इसके बाद वाला जो हिस्सा है, कैसे नागरिकता मिलती है और कैसे नागरिकता समाप्त होती है, है ना, देसीकरण, पंजीकरण और जो चार पांच प्रकार के तरीके होते हैं वो हम लोग देख लेंगे। उसके बाद एनआरसी वगैरह को भी मैं समझा दूंगा। तो I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।